नमस्कार दोस्तो बबले दे में स्वागत है और आप यह जो विराइटी देख रहे हैं यह आपका गौड़ी विराइटी है और दूसरा नमबर यह से करेंगे तब मख़ो देख सकते हैं दोस्तों यह जो विराइटी है आपका गौड़ी विराइटी है और यह जो विराइट तो कहने का मतलब कि इस प्लांड में पत्ती खतम हो गया और इस प्लांड में अभी एकात पत्ती है तो जिस प्लांड में पत्ती खतम हो जाता है उसको पहले रिपोर्टिंग करना है जिस प्लांड में पत्ती है वो बाद भी कर सकते हैं कि पत्ती है तो पानी हीच रहा है ठीक इसके हमको समझ में आगा कि यह भी reporting के काभिल हो गया है यानि कि reporting करने का और हम लोग दोस्तों क्या करते हैं कि अर्वीकम और ओबेसं सबको एक साथ ही रखते हैं और एक साथ ही reporting करते हैं दोस्तों यह हमारा भी thinking था लेकिन हमारा thinking गलत था हम अपने साफ को बहुत बड़ा expert नहीं समझते हैं हम भी कहीं से ज्नलते हैं और ज्नलोग को देते हैं हर जगा सुनते ही कि arvikum जल्दी मोटा हो जाता है है मोटा तो होता है ठीक है लेकिन हमारा यह जल्दी मोटा नहीं हो रहा था कि दो बबलू मनब मेरे नाम से ही बोलते हैं लोग कि देखो जो भी अर्बिकम जो प्लांट है वो ओबेसम से ज़्यादा खाना खाता है ठीक है और ओबेसम से ज़्यादा खाना खाने के वज़े से वो जल्दी डिबलफ होता है मोटा होता है अब रह गया कि हम लोग ओबेसम प्लान्ट को क्या करते हैं साल में एक बर रिपोर्टिंग करते हैं ठीक है तो एक नेच्रल तरीका से चलता है लेकिन उन लोग क्या करते हैं कि इसको जल्दी मोटा करने के लिए या इसको जल्दी खाना हमेशा उसको न्यूटरिशन देने के लिए साल में दो बार या तीन ब में एक बार रिपोर्टिंग करते हैं तो अब करते हैं कि Libickam प्लांट को Salaam में दो बर करने से सकता है घए नहीं किमाने गांसे साल में करने से प्लांटर में व्याख नहीं होगा और यह होगा तो उसी तरह देखे पत्ती जहर गया है और हम इसको निकालने जा रहे हैं और निकाल के देखेंगे क्या प्रोसेस है इसका तो वीडियो में बने रहे गलाश्टक दोस्तों और हम इसको एक मेरे हाथ में एक मुवाइल में कैमरा है तो अब क्या कर रहे हैं इसको हम खड़ा कर दे रहे हैं या हम निकालकर फिर दुबारा हम इस वीडियो में आ रहे हैं दोस्तो हम बस गमला ठोक के मिट्टी से बाहर निकाल दिये और देख सकते हैं कि आपके सामने हम इसको हाथ से भी छुडा रहे हैं मिट्टी क्योंकि एक हाथ से हम मोबाइल पकड़े हुगे हैं और ट्राइपोड और स्टेंड हाय नहीं और खाय भी तो खराब हो गया था से हमारे पास हो जायेगा तो हम आइक लिए बढिया तो दोस्तो देख सकते हैं हमने इस प्लांट को निकाल दिया और कि निकालने कई एक पर लिए और हमको डर लगता है कही खराब ना हो जाए तो भाई सभी लोग डरते हैं ऐसा बात नहीं है कि आए एकसपर्ट हैं तो इ फिर बिस पर मैं वीडियो बनाया हूँ, आप लोग देखिएगा जरूर, देखिए दोस्तों, रिपोर्टिंग चल रहा है, इतना प्लांट को हम अभी तक निकाल चुके हैं, और कुछ वीडियो बना के डाल भी चुके हैं, हो सकता आप लोग वीडियो देख विली होंगे, तो बस यही चल रहा है, और यह देखिए दम बाउने जाती का प्लांट, और इसका नाम है गौड जी, बहुत ही सुंदर प्लांट है दोस्तों, हम इसी ऐसा ही प्लांट का हमको तलास थी, कि दम कम हाइट हो, और ऐसा राउंड राउंड जैसे लट्टू की तरह यह था नह यहां से जिसे गेंदे के अकार का यह फूला कर निकलना, डेवलप करना, तो मैं ले चुले लिया हूं, तो कहने का मतलब कि हम इसको मिट्टी जहार दिये, एक हाथ से ही पकड़की इसको ठीक कर दिये, और अभी तक इसमें कोई ट्राइल फंगस नहीं, अब इसको नहीं कर लखिएगा, जैसे कि आप ऐसा मिट्टी के टर्च में लखिएगा, तो कोई प्रॉलम ही है, अब मिट्टी में अंदर गमले में डबा रहेगा, तो उससे ठंड़ा खिषती है, इसका वीडियो में बना चुका हूं, पिछले वीडियो में देख लीजेगा, आप चली इसको 23 जनवरी, आज 23 जनवरी को वीडियो बन रहा है, और 26 जनवरी ये भी आने माला है, 26 जनवरी का वीडियो भी मेरा देख लीजेगा, 26 जनवरी से करें रिपोर्टिंग, एक दो साल पहले बनाया था, उसमें तो बहुत ही सुन्दर बताया हूं दोस्तों, उसमें इतना अच बताया हूं, रिपोर्टिंग करने से क्या फायदा उसको देख लीजेगा, इस थम्नेल, मतलब इसके थम्नेल के साथ वो भी रहाएगा, ठीक है, तो ऐसा ही टाइप का प्लांट, मैं हाथ में लेके लिया हूं, तो देख लीजेगा दोस्तों, बहुत ही रिपोर्टिंग के लगाऊंगे तब जहरेगा, तो फिलाल ठीक दिख रहा है, कोई दिक्कत है नहीं, तो इसको करना क्या है, केवल दस दिन के लिए हम बाहर छोड़ेंगे, और दस दिन के बाद फीर हम लगा देंगे, जैसे नेचुरल चल रहे है, और लगाने के बाद, दो चार दिन, पांस दिन, दस दिन के बाद, हम एक बार पानी दे देंगे, जरूरत के अनुसर, ज्यादा जरूरत है, तो दे देंगे, एक हपता में, पांस दिन में, नहीं जरूरत है, तो बस ऐसे ही चलते रहेगा, तो रिपोर्टिंग देखा दिये, दोस्तों, ऐसी रिपोर्टिंग करना है पर रिपोर्टिंग या पांच मंद पर रिपोर्टिंग खोजता है उस हिसाब से कीजिएगा तो कोडेक्स जल्दी मोटा होगा ओवेसम क्या पिक्छा ठीक है ओवेसम में तो नेच्छल चलता है लेकिन इसकी मेरे की कोई कोडेक्स मोटा नहीं हो रहा था इसलिए हम पूछे तो हमको यह मालूम चला कि वाई तीन-बार करने पर या तीन बर करने पर कोई दिकत नहीं होगी वह आप एक बट्राइब करके देख लिजेगा सायद कोडेक्स और अच्छा बहतर हो जाए दो ही बट्राइब कीजिएगा तीन बर में तीसरा बार रिक्स वाली बात हो जाएगी फिर मत कहिएगा कि बहलू तीन बर बताया है तो हमने तीन बर कर दिया दो बर करके देख सकते हैं एक्सपर्ट है तो तीन बर कर सकते हैं नॉर्मल आत्मी है तो दो बर कर सकते हैं दो बर करके बट्राइब कीजिएग ये बारत